लेकिन अगर आप ग्राफिक कार्ड नहीं लगाना चाहते हैं तो भी आप जो है इसको बिल्ड कर सकते हैं, बहुत ही हाई रहने वाला है। अगर आप चाहते हैं तो बिल्कुल आप जो है इसके साथ PC build कर सकते हैं, कमाल का परफॉर्मेंस देगा। इसके बाद जो है इसके अंदर एक अच्छा सा कूलर आप लगा लीजिए। लेकिन हम लोग चूंकि एक हाई एंड PC build करेंगे, दोस्तों आप लोग बार बार कमेंट कर रहे हैं कि intel 13th generation के साथ PC build कराइए, कितने का पड़ेगा, कंप्लीट अगर हमें बिल्ड करना है तो कितने का टोटल पड़ेगा, इसके बारे में बताइए। तो चूंकि हम लोग इस चैनल पर हमेशा बजट सेगमेंट पर बात करते हैं, बजट में आने वाले पीसी या फिर लैपटॉप के बारे में हम लोग बात करते हैं, क्योंकि मैं खुद, मेरे पास इतनी व्यवस्था नहीं होती कि कोई भी चीज जितना महंगा हो उतना खरीद सकें। कम से कम बजट में बेहतर से बेहतर काम करने के लिए हम PC build करते हैं अपने लिए भी, और वही चीज अपने ऑडियंस को भी बताते हैं। और मुझे उम्मीद भी है कि शायद आप लोग भी यही चाहते हैं। तो इस वीडियो के अंदर हम लोग उसी के बारे में बात करेंगे कि ऐसे क्या-क्या हमको लगाना है, कौन-कौन सा मदरबोर्ड लगाना है, कौन सा processor यूज करना है, कौन सा रैम यूज करना है, ताकि एक बजट में रह करके हमारा i5 13th generation का PC build हो सके। बहुत इंटरेस्टिंग वीडियो होने वाली है, समझने के लिए वीडियो के साथ लास्ट तक बने रहें। पहली बार चैनल पर हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि इस टाइप की वीडियोस मैं हमेशा लेकर के आता रहता हूं। साथ में ही वीडियो को लाइक करके हमारा हौसला भी बढ़ाते रहें। कमेंट करना ना भूलें कि नेक्स्ट वीडियो आपको किस टॉपिक पर चाहिए, क्योंकि आपके कमेंट के आधार पर ही वीडियो बनती है। आइए दोस्तों हम लोग बात करते हैं। तो सबसे पहले हम लोग बात कर लेते हैं processor की, जो हम लोग इसके अंदर यूज करने वाले हैं। चूंकि बजट सेगमेंट पे बात करने वाले हैं तो सबसे जो सस्ता 13th generation का जो processor है वो है i5 13400, यानी तेरह चार सौ। और ये जो processor है 10 कोर और 16 थ्रेड्स का processor है। 10 कोर के अंदर जो है 6 परफॉर्मेंस कोर है और 4 जो है एफिशिएंट कोर है, और इसके अंदर 16 थ्रेड है, जिसकी वजह से परफॉर्मेंस बहुत अच्छा निकल करके आता है। इस processor के साथ अगर आप PC build करते हैं और अगर ग्राफिक कार्ड आप नहीं लगाना चाहते हैं तो मात्र इसी के साथ में, सिर्फ इस processor के साथ में GTA 5 और कॉल ऑफ ड्यूटी जो है, इस तरीके का जो गेम है, इसको लो सेटिंग पर आप बिल्कुल आराम से खेल सकते हैं, बिल्कुल आपको प्रॉब्लम होने वाली नहीं है। लेकिन हम लोग चूंकि एक हाई एंड PC build करेंगे, ग्राफिक कार्ड के साथ बिल्ड करने वाले हैं, लेकिन अगर आप ग्राफिक कार्ड नहीं लगाना चाहते हैं तो भी आप जो है इसको बिल्ड कर सकते हैं, बाद में ग्राफिक कार्ड लगा लेंगे, क्योंकि इसका ग्राफिक भी बहुत ही पावरफुल है। और ये जो processor है इसकी स्पीड मैक्सिमम 4.6 गीगाहर्ट्ज तक जाती है। प्राइस की अगर हम बात करें तो इसका जो प्राइस है इस वक्त छब्बीस हजार रुपए है, यानी 26,000 है। इससे थोड़ा सा ऊपर अगर आप जाना चाहते हैं तो इसी का i5 के अंदर ही 13600K है। ये जो है ओवरक्लॉक कर सकते हैं इसको। और ये जो processor है 14 कोर एंड 20 थ्रेड्स, यानी कि 14 कोर और 20 थ्रेड का ये processor है। इसके अंदर 6 परफॉर्मेंस कोर है और 8 एफिशिएंट कोर है। इसका परफॉर्मेंस बहुत ही हाई रहने वाला है। अगर आप चाहते हैं कि हमें बिल्कुल भी ग्राफिक कार्ड नहीं लगाना है तो बिल्कुल आप जो है इसके साथ PC build कर सकते हैं, कमाल का परफॉर्मेंस देगा। लेकिन चूंकि हमें हाई एंड PC build करना है तो हम ग्राफिक के बारे में भी बात करेंगे। लेकिन ये जो processor है इसको आप ओवरक्लॉक कर सकते हैं बहुत अच्छे लेवल तक और इससे बहुत अच्छा परफॉर्मेंस निकाल सकते हैं। और इसका जो है बूस्ट में 5.1 गीगाहर्ट्ज तक जो है जाएगा, जिसकी वजह से इसका परफॉर्मेंस बहुत ही गजब रहने वाला है। तो अगर आप AMD Ryzen का जो लेटेस्ट सेवेंथ जनरेशन जो processor है उसके साथ भी अगर कंपैरिजन करते हैं तो इंटेल का 13th generation का ये जो processor है ये बहुत ही लाजवाब रहने वाला है। इसकी प्राइस की अगर मैं बात करूं तो ये फिलहाल 35,000 में है, यानी 26 एंड 35,000, 9,000 का डिफरेंसेस यहां पर processor के बीच में आ रहा है। तो अगर थोड़ा सा आप फ्यूचर प्रूफ रहना चाहते हैं और थोड़ा सा परफॉर्मेंस में अगर आप चाहते हैं कि अच्छा मिले तो आप जो है इसी के अंदर इसके साथ में जा सकते हैं। अगर 9,000 रुपये आपके लिए मायने नहीं रखता, वैसे प्राइसेस हमेशा ऊपर एंड नीचे होता रहता है। जिस वक्त वीडियो देख रहे हैं उस वक्त क्या प्राइस है, अगर ज्यादा का डिफरेंसेस ना हुआ तो आप जो है 13600 के बाय करें, ये बहुत अच्छा processor हो सकता है। अन्यथा आप जो है 13400 के साथ भी जा सकते हैं, वो भी एक बहुत अच्छा बजट processor है। तो जिनको बहुत ही बजट के साथ में करना है तो 13 जनरेशन आप जो है 13400 बाय करें। दोनों का थोड़ा अलग अलग, दोनों को ही हम लोग लेकर के चलेंगे, किसके साथ आपको क्या लगाना होगा, किसके साथ क्या लगाना होगा, फिर दोनों को एक साथ जो है आप अलग अलग जो है डिवाइड करके आप एक बार प्राइस निकाल लीजिए, जो आपके बजट में आता है उसको आप बिल्ड कर लीजिए। अब हम बात करते हैं मदरबोर्ड के बारे में। तो चूंकि मदरबोर्ड भी हमको बजट में चाहिए, तो अगर आप 13400 बजट बजट वाली बात हो रही है अगर, तो कम से कम में अगर आपको बिल्ड करना है तो 13400 के साथ में आप जो है आसूस प्राइम का B six sixty M D four यानी डी डी आर फोर वाला जो है आप मदरबोर्ड लगा सकते हैं। वैसे इंटेल का यह कहना है कि 13th generation के बेहतरीन परफॉर्मेंस को निकालने के लिए आप जो है जेड सीरीज का जेड सेवन नाइनटी मदरबोर्ड लगाइए तो आप इससे बेहतरीन परफॉर्मेंस निकाल सकते हैं। लेकिन चूंकि हम लोग बजट की बात कर रहे हैं तो अगर आपका सस्ता वाला processor हो गया तो उसके साथ में सस्ता वाला एक मदरबोर्ड, तो इसका सस्ता वाला मदरबोर्ड भी आपको जो है ये कम से कम ये 15,340 रुपए का आज के रेट में दिखा रहा है, नियर अबाउट पंद्रह साढ़े पंद्रह हजार के बीच में ये मिल जाएगा। तो ये मदरबोर्ड आप उसके साथ में लगा सकते हैं अगर सस्ता वाला लगा रहे हैं तो। इसके अंदर क्या है कि ये D D R four RAM लगेगा, इसके साथ में P C I E express जो है 4.0 को सपोर्ट करेगा, ये आपको ध्यान रखना होगा। इसी के अंदर डी डी आर फोर के साथ भी अगर आप चाहते हैं कि पी सी आई ई जो है आपको एडवांस मिले यानी 5.0 मिले, तो इसके लिए आप आसूस का टफ गेमिंग B six sixty M जो है प्लस आप ले सकते हैं डी फोर के अंदर। इसके अंदर रैम जो है डी डी आर फोर ही लगेगा, लेकिन पी सी आई ई जो है 5.0 आपको देखने को मिल जाएगा। लेकिन यहीं पर इसका प्राइस जो है आपको साढ़े सत्रह अट्ठारह हजार के बीच में आपको मिलेगा। तो ये आपकी क्या रिक्वायरमेंट है उसके हिसाब से आप जो है सेट करें। लेकिन चूंकि बजट की बात हो रही है तो आप पहला वाला बाय कर सकते हैं। अब हम बात करते हैं अगले मदरबोर्ड की। तो अगर आपको थोड़े से और महंगे चाहिए, जो लोग 13600K के साथ बिल्ड कर रहे हैं वो कम से कम Z790 ही बाय करें, उसके साथ इसका परफॉर्मेंस बहुत ही गजब निकल करके आएगा। Z790 के साथ में ही अगर डी डी आर फोर के साथ आप बाय करते हैं, डी डी आर फाइव के साथ मैं ये कहूंगा कि जिन लोगों के माइंड में बजट का ध्यान है कि बजट में हमको रह करके काम करना है, वो DDR4 के साथ ही बाय करें। DDR5 काफी ज्यादा कॉस्टली हो रहा है अभी, हर चीज मदरबोर्ड भी आपको महंगा पड़ेगा, खुद DDR5 RAM भी आपको बहुत ही महंगी पड़ेगी। तो इसीलिए बजट का ध्यान रखना है तो आप DDR4 के साथ ही आप जो है बाय करें, ज्यादा बेहतर होगा। तो अगर आप जो है इंटेल का 13600K के साथ बाय कर रहे हैं अगर उस processor के साथ में, तो Z790 आप बाय करें आसूस प्राइम का, ये D4 में। इसके अंदर क्या है कि DDR4 RAM लगेगा, लेकिन PCIe जो है 5.0 को सपोर्ट करेगा, इसीलिए आपको बेहतर परफॉर्मेंस मिल जाएगा। और इसके साथ में Z790 का जो प्राइस है कम से कम ये जो है चौबीस हजार रुपए का आपको मिल रहा है। इसके अलावा जो पिछला वाला आपने देखा उसके अंदर वाईफाई नहीं है, थोड़ा सा वाईफाई वगैरह सब कुछ अगर आपको चाहिए तो MSI का प्रो Z790P आप ले लीजिए, ये वाईफाई के साथ में है, DDR4 ही है, ये भी PCIe 5.0 4.0 दोनों को सपोर्ट करने वाला है। और मेनली ये है कि इसके अंदर वाईफाई भी आपको मिल जा रहा है, तो किसी भी प्रकार का झंझट नहीं है। लेकिन इसका प्राइस जो है पच्चीस हजार पांच सौ रुपए है। ये जो है आप इंटेल के 13600 के साथ में इसको कंपेयर कीजिए। और सस्ते वाली बात है, अगर 13400 की बात है, सस्ता में करना चाहते हैं तो वहां पर 660 आप बाय कर लीजिए, आपके लिए बेहतर होगा, उससे ऊपर की जरूरत नहीं है। उसके बाद अगर आप फ्यूचर प्रूफ रखना चाह रहे हैं कि नहीं, हमें चूंकि आने वाले दिनों में DDR5 का जमाना आ जाएगा तो हमें अभी से DDR5 के साथ जाना है, तो उसके लिए आप जो नेक्स्ट है MSI Pro Z790 का जो है वाईफाई के साथ में ही आप बाय कर सकते हैं। और इसके अंदर DDR5 जो है रैम लगेगा, साथ में PCIe 5.0 4.0 सबको सपोर्ट करेगा। M.2 सभी के अंदर जो है डिटेल्स में आप देख लेंगे, दो या तीन जो है स्लॉट सभी में मिल रहा है, सारी डिटेल्स में बताऊंगा तो वीडियो काफी लंबी हो जाएगी। ये आपको पड़ेगा तीस से इकतीस हजार के बीच में पड़ेगा। बाकी जितने भी सारे मदरबोर्ड हैं वो सब इससे बहुत ऊपर के हैं, तो इसलिए चूंकि हम लोग बजट का भी ध्यान रखते हैं तो कम से कम इस तरीके से आपको कंपेयर करना होगा। ज्यादा बजट में चाहिए तो इंटेल का 13400, उसके साथ में कोई सा भी B660 जो है आप लगा लीजिए, बहुत ही बजट का कॉम्बिनेशन बनेगा और बहुत अच्छा परफॉर्मेंस जो है आपको देखने को मिल जाएगा। इसके बाद जो है इसके अंदर एक अच्छा सा कूलर आप लगा लीजिए, डीप कूल का भी आप लगा सकते हैं। मैंने कई सारा लिंक दिया हुआ जो बेहतर लिंक हो सकता है, सस्ते से सस्ते और थोड़े से महंगे से महंगे, वो जो है आप उसके अंदर से जो है कौन सा पेयर आप बना रहे हैं उसके ऊपर डिपेंड करेगा, उसके हिसाब से आप जो है बाय कर लीजिए। एक अच्छा सा कूलर इसके ऊपर लगाइए, एयर कूलर या फिर लिक्विड कूलर लगा सकते हैं। इन सभी का मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रहा हूं, वहां से आप अपने बजट के हिसाब से बाय कर सकते हैं। इनमें से कोई सा भी अगर आप कूलर लगाते हैं तो आपको ज्यादा टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, इसके साथ में अच्छा खासा मैच कर जाएगा और बेहतर परफॉर्मेंस जो है आपको निकल करके आ जाएगी। इसके साथ में जो है आपको जो रैम लगाना है कुर्सेर वेगेंस का DDR5 फोर लगा लीजिए, सिक्सटीन जीबी एक स्टिक लगा लीजिए, सस्ता पड़ेगा। ये मुश्किल से चार हज़ार बयालीस सौ रुपये का आपको पड़ जाएगा, बहुत अच्छा रिजल्ट देगा। चाहे तो इससे और बेहतर रिजल्ट के लिए आप ड्यूल चैनल लगा सकते हैं, यानी कि दो स्टिक आठ आठ जीबी का दो स्टिक लगा सकते हैं, उसका भी मैं लिंक दे दूंगा। लेकिन इंटेल के साथ PC build कर रहे हैं, चूंकि बजट का भी हमको ध्यान रखना है। अगर यही आप सोलह जीबी ड्यूल स्टिक लेंगे तो ये करीब करीब आपको आठ हज़ार रुपये तक का पड़ेगा, बजट भाग जाएगा। और इंटेल में उतना ज़्यादा फर्क नहीं पड़ता। वहीं पे अगर राइजन के साथ रहेंगे तो ड्यूल स्टिक लगाना पड़ेगा, तभी जाकर के आपको अच्छा परफॉर्मेंस मिलेगा। लेकिन इंटेल के साथ उतनी प्रॉब्लम नहीं है, आपको परफॉर्मेंस निकल के आ जाती है। उसके बाद जो है एसएसडी, एसएसडी के लिए जो कि हमें एक अच्छा सा परफॉर्मेंस चाहिए तो एसएसडी एक अच्छा सा बाय कर लीजिए, क्योंकि सारी चीज़ें 13th generation का processor पर हम बात कर रहे हैं, तो इसका मतलब हमें सारी चीज़ें जो है थोड़ा सा उसके साथ मैच करती हुई चाहिए। तो उसके लिए डब्ल्यू डी ब्लैक आप ले सकते हैं। डब्ल्यू डी ब्लैक या तो पाँच सौ जी बी या फिर दो सौ छप्पन जी बी या फिर वन टी बी, वो आपके ऊपर डिपेंड करता है, वो आप बाय कर सकते हैं। या फिर क्रूशियल का पी फाइव आप जो है बाय कर सकते हैं। इसके अंदर पाँच सौ जी बी जो है आपको छः हज़ार के आसपास में जो है मिल जाएगा। दो सौ छप्पन जी बी आप चाहें तो ऑपरेटिंग सिस्टम के लिए और बाकी सारी चीज़ों के लिए, गेमिंग्स वगैरह के लिए आप जो है दो सौ छप्पन जी बी भी लगा सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। और बाकी हार्ड ड्राइव लगा सकते हैं। लेकिन मैं ये कहूँगा कि आप पाँच सौ जी बी लगाएं तो आपके लिए काफ़ी बेहतर होगा। इन दोनों में से कोई सा भी, चाहे आप डब्ल्यू डी का ब्लैक लगाएं या क्रूशियल का पी फाइव प्लस लगाएं, ये बहुत ही बेहतर जो है परफॉर्मेंस निकाल करके दे देगा आपको, क्योंकि स्पीड इसकी बहुत अच्छी है। पी फाइव की बात करें तो sixty six hundred M B per second की स्पीड आती है, जो कि इस पीसी के लिए बहुत अच्छा है। उसके बाद हम बात करते हैं ग्राफिक कार्ड हम इसके अंदर कौन सा लगाएंगे। तो कहने का मतलब ग्राफिक कार्ड कोई भी चीप आप मत लगाइए, या तो अगर बजट कम है तो आप डायरेक्टली उसी पर आप काम कीजिए, ठीक ठाक निकाल करके परफॉर्मेंस आपको दे देगा। लेकिन नहीं जी, ग्राफिक लगाना ही है, अच्छा सा परफॉर्मेंस चाहिए, तो उसके लिए कम से कम आप जो है जियोफोर्स आर टी एक्स थर्टी फिफ्टी कम से कम लगाएं, ये बहुत ही बेहतरीन होगा आपके लिए। या फिर थर्टी सिक्सटी लगा सकते हैं। थर्टी फिफ्टी लगाएंगे तो ये आपको अट्ठाईस तीस हज़ार का पड़ जाएगा। थर्टी सिक्सटी लगाएंगे तो ये करीब चालीस हज़ार के आसपास पड़ेगा। थर्टी सेवेंटी अगर लगाते हैं तो पचास से पचपन हज़ार का पड़ेगा। तो ये तीन ऐसे हैं जिनका परफॉर्मेंस बहुत लाजवाब रहता है। थर्टी फिफ्टी आठ G B G D D R six के साथ में आता है। थर्टी सिक्सटी जो है ट्वेल्व जी बी के साथ, बारह जी बी के साथ में आता है। इस तरीके से जो है आप ले सकते हैं अपनी रिक्वायरमेंट के हिसाब से। लेकिन इन दोनों में से कोई सा भी लगाते हैं तो ये पीसी बहुत ही ज़बरदस्त परफॉर्मेंस देने वाला है और ये बजट सेगमेंट के ही हैं ये ग्राफिक। उसके बाद चेसिस यानी कैबिनेट्स की अगर मैं बात करूं तो बेहतरीन अगर कैबिनेट चाहिए, परफॉर्मेंस बेस्ट अगर चाहिए, अच्छी कूलिंग वगैरह के साथ में, अगर अच्छी टेक्नोलॉजी के साथ में चाहिए तो आप कुर्सेर का ले सकते हैं, मैंने दो मॉडल डाला हुआ है। या फिर उसके अलावा आप चाहें तो एक्सपीजी का जो है आप कैबिनेट्स ले सकते हैं। बहुत ही बेहतरीन मेटल बॉडी के साथ में कैबिनेट्स आती हैं और बड़ा ही अच्छी टेक्नोलॉजी के साथ आती है, बहुत ही अच्छा वेंटिलेशन होता है, आरजीबी कलर के साथ में आते हैं सारे के सारे, दो तीन अलग अलग फैंस के साथ में, बहुत सारे फैंस भी लगे होते हैं। मैंने कई सारे लिंक दिया हुआ है, इनमें से जो भी आपको अच्छा लगे उनको बाय कर सकते हैं और इस तरीके से जो है आप PC build कर सकते हैं।
अब बात आती है कि आखिर में ये बनेगा कितने का। तो कम से कम जो लोग भी 13 जनरेशन में जाना चाहते हैं, अगर उनका बजट एक लाख रुपए के आसपास है तभी इसके साथ में आइए, नहीं तो कोई फायदा नहीं है। एक लाख रुपए के आसपास बजट बनेगा। अगर सस्ता वाला करते हैं तो वही करीब नब्बे हज़ार के आसपास, और थोड़ा सा थर्टीन सिक्स हंड्रेड के के साथ में अच्छा ग्राफिक कार्ड वगैरह सब लगाते हैं तो ये करीब सवा लाख डेढ़ लाख के आसपास बनता है। एग्जैक्टली प्राइस के लिए जो है आप कॉपी पेन उठाइए और इस सभी का लिंक मैंने दिया हुआ है, लिंक पर क्लिक कीजिए और वहां पर जा करके आपको क्या-क्या रिक्वायरमेंट है आप अपने हिसाब से एक बजट बनाएंगे तो आपको समझ में आएगा। मैंने पूरा का पूरा डिटेल्स में समझाने की कोशिश किया हुआ है। ये पूरा जो है दो रेट लिस्ट निकल करके आएगी जो आपको समझाएगी, जो आपको बताएगी कि आपका बजट क्या है, उसके हिसाब से दो रेट निकल करके आएंगे, जैसे कि मैंने बताया। तो मैं उम्मीद करता हूं कि आपको समझ में आया होगा। दोस्तों ये वीडियो इन्फॉर्मेशन आपको कैसा लगा प्लीज आप कमेंट में जरूर बताएं। इसी प्रकार की बहुत सारी इन्फॉर्मेटिव वीडियोस को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, चैनल के साथ बने रहें, क्योंकि मैं इस टाइप की वीडियोस हमेशा लेकर के आता रहता हूं। मैं मिलता हूं नेक्स्ट किसी और अच्छी इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ में। पूरी वीडियो देखने के लिए, चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए आप सभी का बहुत बहुत दिल से धन्यवाद करता हूं। आपका दिन शुभ हो।